हर हर महादेव सभी मित्रों को welcome to electronic study YouTube channel. सभी को सुप्रभात। daily करंट अफेयर्स की सीरीज़ में आज ही हमारी 91 नंबर की वीडियो होगी और जैसा कि आज है 29 सितंबर, तो डेट से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स होंगे वो हम इस वीडियो में देखेंगे। इसके अलावा सेशन के लास्ट में जो हमने इसके पहले की वीडियो में करंट अफेयर्स पढ़ा था उसका रिवीजन भी करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना ये सेशन और देखते हैं पहला करंट अफेयर। पहला दिया हुआ है गुरबीर पाल सिंह के बारे में। तो अभी हाल ही में गुरबीर पाल सिंह एनसीसी के चौंतीसवें महानिदेशक के रूप में नियुक्त हुए हैं। एनसीसी यानी कि नेशनल कैडेट कोर, जिसके हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में स्थित है। तो ध्यान रखिएगा कि एनसीसी के ये चौंतीसवें महानिदेशक होंगे, जिनका नाम है गुरबीर पाल सिंह। अब देखिए नियुक्ति की बात हुई है तो कुछ अन्य महत्वपूर्ण नियुक्तियां देख लेते हैं। मैंने आपको बताया था अलका नांगिया अरोड़ा के बारे में, जो अभी कुछ दिन पहले national small industries corporation limited की सीएमडी नियुक्त हुई थी। सैफाली जुनेजा ये अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन संगठन के अध्यक्ष पद पर नियुक्त हुई थी। सरदार इकबाल सिंह लालपुरा ये राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष के पद पर नियुक्त किए गए थे। इसके अलावा सतीश पारेख, इन्हें अभी हाल ही में इंटरनेशनल रोड फेडरेशन इंडिया का अध्यक्ष चुना गया था। Nirlep Singh Rai international fertiliser limited के नए अध्यक्ष व प्रबंध निदेशक के पद पर नियुक्त हुए थे। हर्ष भूपेंद्र बंगारी ये भी एग्जिम बैंक यानी कि export import bank of India के प्रबंध निदेशक के पद पर नियुक्त हुए थे। श्रीकांत टी ये भी हाल ही में न्यू डेप्यूटी इलेक्शन कमिश्नर के पद पर नियुक्त हुए थे। और मैंने आपको बताया था वायुसेना अध्यक्ष के बारे में, जिसकी घोषणा भी हाल ही में केंद्र सरकार के द्वारा की गई थी। तो air marshal V R Chaudhari को केंद्र सरकार ने अपना अगला वायुसेना अध्यक्ष नियुक्त किया है, ऐसी अभी चर्चा थी जिसके बारे में मैंने आपको बताया था। तो यह कुछ महत्वपूर्ण नियुक्तियां थी जो पिछले दिनों हुई थी। अगला देखते हैं, दिया हुआ है नागालैंड के बारे में। तो अभी नागालैंड में एक खीरे की प्रजाति होती है, या कह सकते हैं कि खीरे का एक प्रकार होता है जिसे मीठे खीरे के नाम से जानते हैं। तो अभी हाल ही में इसे भौगोलिक संकेतक यानी कि जीआई टैग प्रदान किया है। तो ध्यान रखिएगा कि यदि आपसे पूछा जाए कि मीठे खीरे का संबंध किस राज्य से है तो ये है नागालैंड से। अब देखिए नागालैंड की बात हुई है तो यदि करंट अफेयर्स से रिलेट किया जाए तो मैंने आपको बताया था कि कोहिमा में, जो कि नागालैंड की राजधानी है, तो नागालैंड के पहले और भारत के इकसठवें software technology park of India केंद्र का उद्घाटन किया गया था अभी कुछ दिन पहले ही। तो ध्यान रखिएगा कि ये एक नागालैंड का पहला सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क था और भारत का इकसठवां था। इसके अलावा देखिए जीआई टैग की बात हुई है तो मैंने आपको बताया था कि अभी हाल ही में मणिपुर की मिर्च और ऑरेंज को जीआई टैग प्रदान किया गया था। यदि मिर्च की बात की जाए तो मिर्च का नाम था हाथी मिर्च और ऑरेंज का नाम था तामेंगलोंग ऑरेंज। तो ध्यान रखिएगा कि इन दोनों का संबंध है मणिपुर राज्य से। अगला देखते हैं, दिया हुआ है वर्ल्ड रेबीज डे के बारे में। तो इसे हम प्रत्येक वर्ष ऑब्जर्व करते हैं 28 सितंबर को। और यदि इस वर्ष की बात की जाए कि इसका थीम क्या है, यानी कि विषय क्या रहा है, तो यह रहा है रेबीज़ फैक्ट्स नॉट फियर। और यदि वर्ल्ड रेबीज़ डे की बात की जाए तो इसे हम जो लुइस पाश्चर थे, फ्रांसीसी वैज्ञानिक जिन्होंने रेबीज़ वैक्सीन की खोज की थी, तो इनकी पुण्यतिथि पर हम प्रत्येक वर्ष 28 सितंबर को वर्ल्ड रेबीज़ डे के रूप में मनाते हैं। देखिए, रेबीज़ की बात हुई है तो मैंने आपको बताया था कि अभी यदि आपसे पूछा जाए कि भारत का पहला राज्य जो रेबीज़ मुक्त हो गया है वह कौन है, तो अभी गोवा हाल ही में रेबीज़ मुक्त हो गया है और गोवा भारत का हर घर जल वाला भी पहला राज्य है। तो यह तथ्य भी आप ध्यान रखिएगा। अगला देखते हैं, दिया हुआ है मैग्नस कार्लसन के बारे में। तो सबसे पहले जानिए कि यह एक शतरंज खिलाड़ी हैं जिन्हें अभी हाल ही में मास्टर कार्ड का वैश्विक ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। अगला देखते हैं, दिया हुआ है मोइन अली के बारे में। तो ये इंग्लैंड के ऑलराउंडर हैं जिन्होंने अभी हाल ही में टेस्ट क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है। इसके अलावा मैंने आपको लसित मलिंगा के बारे में बताया था, इन्होंने भी अभी क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की थी। अगला देखते हैं, दिया हुआ है विश्व तीरंदाजी चैंपियनशिप 2021 के बारे में। तो ये यूएसए के साउथ डकोटा के यंगटोन में आयोजित हो रही है और इसमें भारत ने तीन रजत पदक हासिल किए हैं। तो इसकी तीन श्रेणियां हैं। पहला दिया हुआ है महिला कंपाउंड या व्यक्तिगत यानी इंडिविजुअल, तो इसको जीता है ज्योति सुरेखा बेनाम ने। और महिला कंपाउंड टीम में जो विजेता रहे हैं ये रही हैं ज्योति सुरेखा बेनाम, दूसरी हैं मुस्कान किरार और तीसरी हैं प्रिया गुर्जर। और कंपाउंड मिक्स्ड टीम में जो जीते हैं वे हैं अभिषेक वर्मा और सुरेखा बेनाम। तो ध्यान रखिएगा कि विश्व तीरंदाजी चैंपियनशिप में भारत ने तीन रजत पदक हासिल किए हैं। अगला देखते हैं, दिया हुआ है सानिया मिर्जा जो कि भारत की हैं और झांग सुआई ये चीन से संबंध रखती हैं। तो इन्होंने ओस्ट्रोवा चेक गणराज्य में आयोजित ओस्ट्रोवा ओपन में महिला युगल का खिताब जीत लिया है। तो ध्यान रखिएगा कि यदि आपसे पूछा जाए ओस्ट्रोवा ओपन में महिला युगल का खिताब किसने जीता है, तो ये जीता है भारत की सानिया मिर्जा और चीन की झांग सुआई की जोड़ी ने। तो आज की इस करंट अफेयर्स की श्रृंखला में इतना ही। जो हमने अब कल पढ़ा था एक बार उसका रिवीजन कर लेते हैं। पहला दिया हुआ है राजस्थान के बारे में। तो राजस्थान की सोजत मेहंदी को अभी हाल ही में जीआई टैग प्रदान किया गया है। अगला दिया हुआ है एयर मार्शल संदीप सिंह के बारे में। तो हाल ही में वायुसेना का नया उप प्रमुख नियुक्त किया गया है एयर मार्शल संदीप सिंह को। और देखिए air marshal V R Chaudhari ये हमारे अगले वायुसेना अध्यक्ष होंगे।
अगला है एचडीएफसी बैंक के बारे में। तो अभी हाल ही में एचडीएफसी बैंक ने दो साल में दो लाख गाँव तक अपनी पहुँच बढ़ाने का लक्ष्य निर्धारित किया है। फिर हमने पढ़ा था कमांडेंट रतन सिंह और डेप्यूटी कमांडेंट अनूप कुमार के बारे में। तो यह दोनों आईटीबीपी के अधिकारी हैं। ये भी चर्चा में क्यों रहे हैं? तो दुनिया की आठवीं सबसे ऊंची चोटी जिसका नाम है मानसूल चोटी, इस पर इन दोनों ने तिरंगा फहराया है। अगला हमने पढ़ा था विश्व पर्यावरण स्वास्थ्य दिवस के बारे में। तो इसे हम प्रत्येक वर्ष ऑब्जर्व करते हैं 26 सितंबर को, जिसकी घोषणा international federation of environmental health के द्वारा की गई थी। और इस वर्ष इसका विषय रहा है वैश्विक सुधार में स्वास्थ्य समुदायों के लिए पर्यावरणीय स्वास्थ्य को प्राथमिकता देना। और 26 सितंबर को ही हम अंतर्राष्ट्रीय परमाणु हथियार उन्मूलन दिवस के रूप में ऑब्जर्व करते हैं। और विश्व नदी दिवस हम सितंबर के चौथे रविवार को प्रत्येक वर्ष ऑब्जर्व करते हैं, जो कि इस वर्ष पड़ा था 26 सितंबर को। अगला हमने पढ़ा था लुइस हैमिल्टन के बारे में। तो इन्होंने अभी हाल ही में रशियन ग्रैंड प्रिक्स 2021 को अपने नाम किया है और लुइस हैमिल्टन के द्वारा ही जुलाई में ब्रिटिश ग्रैंड प्रिक्स 2021 भी जीती गई थी। फिर हमने पढ़ा था कमला भसीन के बारे में। तो ये एक प्रसिद्ध महिला अधिकार कार्यकर्ता व लेखिका हैं जिनका भी हाल ही में निधन हो गया है। अगला देखते हैं, दिया हुआ है नरेंद्र मोदी जी के बारे में। तो प्रधानमंत्री ने न्यूयॉर्क में संयुक्त राष्ट्र महासभा के छिहत्तरवें सत्र को संबोधित किया है। जैसा कि आपको ज्ञात होगा कि प्रधानमंत्री अभी अमेरिकी दौरे पर हैं, तो इन्होंने छिहत्तरवें सत्र को संबोधित किया है संयुक्त राष्ट्र महासभा के, और वे पहले विश्व नेता बन गए हैं जिन्होंने 25 सितंबर 2021 को संयुक्त राष्ट्र महासभा को संबोधित किया है। देखिए, संयुक्त राष्ट्र महासभा की बात हुई है तो मैंने आपको बताया था कि अभी कैलाश सत्यार्थी को, जो कि नोबेल शांति पुरस्कार विजेता हैं, तो संयुक्त राष्ट्र महासभा की छिहत्तरवीं बैठक में संयुक्त राष्ट्र जो महासचिव हैं जिनका नाम है एंटोनियो गुटेरेस, इनके द्वारा कैलाश सत्यार्थी को सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के अधिवक्ता के तौर पर नियुक्त किया गया था, जो अभी काफ़ी चर्चा में रहा था। इसके बारे में मैंने आपको बताया भी था। देखिए, संयुक्त राष्ट्र महासभा की बात हुई है तो संयुक्त राष्ट्र महासभा संयुक्त राष्ट्र यानी कि यूनाइटेड नेशन की एक सर्वांगीण संस्था है। और यदि संयुक्त राष्ट्र की बात की जाए तो इसकी स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को होती है। और अभी संयुक्त राष्ट्र महासभा के द्वारा जून के महीने में यह घोषणा की गई थी कि वर्ष 2030 तक हम एड्स को समाप्त कर सकेंगे। तो ध्यान रखिएगा कि यदि आपसे पूछा जाए कि संयुक्त राष्ट्र महासभा के द्वारा एड्स को समाप्त करने का लक्ष्य कब तक रखा गया है, तो यह रखा गया है वर्ष 2030 तक। संयुक्त राष्ट्र यानी कि यूनाइटेड नेशन के टोटल छः अंग होते हैं, जिनमें पहला है महासभा, जैसा कि मैंने आपको बताया ये संयुक्त राष्ट्र महासभा, दूसरा है सुरक्षा परिषद, तीसरा है आर्थिक व सामाजिक परिषद, चौथा है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, पांचवा है न्यास परिषद और छठवां है सचिवालय। तो ये संयुक्त राष्ट्र के छह अंग हैं जिसके अंतर्गत संयुक्त राष्ट्र महासभा भी आता है। तो आज के सेशन में अब इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद सभी को।